तो आप देख रहे हैं VK TULL channel Vishnu ji के साथ। दोस्तों कैसे हैं आप सब, उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे बिजनेस के बारे में। जी हाँ मेरे दोस्त, चाहें तो उसको आप अपने घर पे उसको बनाकर बेच सकते हैं। और दोस्तों सिर्फ पंद्रह रुपए पूंजी लगा करके, सिर्फ पंद्रह रुपए, आप अंदाजा लगाइए, पंद्रह रुपए पूंजी लगा करके आप चाहें तो उससे सौ रुपए तक कमा सकते हैं। और इस हिसाब से आप जितना ज्यादा पूंजी लगाएंगे उसका सौ गुना आप, मतलब पंद्रह का पूंजी के हिसाब से सौ रुपए कमा सकते हैं, यानी छह गुना से भी ज्यादा पैसे आप कमा सकते हैं। तो चलिए दोस्त वीडियो को शुरू करते हैं और आपको पूरे डिटेल में समझाते हैं कि किस तरह से आप ये काम कर सकते हैं। दोस्तों गांव में रहते हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा इसमें फायदा होने वाला है। दोस्तों मैं गांव के लिए ही ज़्यादातर बिजनेस आइडिया लेकर के आता हूं। तो दोस्त इस बिजनेस आइडिया में बस यही इंटरेस्टिंग बात है कि गाँव में रहते हैं तो आप इस बिजनेस को करके अच्छा खासा कमाई कर सकते हैं। दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए होएगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। तो चलिए दोस्त वीडियो को शुरू करते हैं और आपको पहले कुछ दिखा देते हैं कि मैं उसको किस तरह से, सबसे पहले आपको उस प्रोडक्ट को जो रॉ मटेरियल है उसको किस तरह से खरीद करके आपको रखना पड़ेगा, कुछ दिनों तक समझ लीजिए कि रखना पड़ेगा, तब जाके आप उससे पैसे कमा सकते हैं। दोस्तों कुछ दिनों का मतलब दो से तीन महीने उसको आपको स्टॉक करना पड़ेगा और उसके बाद में जैसे ही जैसे ही गर्मी का मौसम शुरू हुआ आप उससे पैसे कमाना चालू कर दिए। तो चलिए उस वीडियो को शुरू करते हैं और आपको पूरे डिटेल में समझाते हैं। दोस्तों ये जो मैं आपको जो चीज मैंने आपको दिखाया ये देखने का तरीका दोस्तों, ये मैंने अपने घर पे इसको उगाया है, अपने खेत में उगाया है, इसलिए मैंने इसको इस तरह से रखा है। नहीं तो दोस्त इसको समझ लीजिए कि इस तरह से नहीं रखा जाता है। दोस्तों सबसे पहले हम बताते हैं कि ये है क्या चीज। दोस्तों ये मक्का है। जी हाँ मेरे दोस्त, जो मकई की कहा जाता है, हमारे गांव में इसको मकई कहा जाता है। दोस्तों वही मकई है जिसका ये सत्तू बनता है, सत्तू। जी हाँ मेरे दोस्त, और मैं आपको बता दूं कि अगर एक किलो मकई अगर आप सीजन में, एक तो आप पहले अगर किसान हैं तो ये आपके लिए ज़्यादा फायदा करेगा। अगर आप इसको खरीद करके ये व्यापार करना चाहते हैं तो आपके लिए इसमें मैं आपको बता रहा हूं कि सीजन, जब मकई का सीजन होता है, जब मकई की कटाई होती है, जिस टाइम मकई का बाल निकलता है, फसलें होती है, उस टाइम में अगर खरीदेंगे तो ये आपको पंद्रह रुपये या अठारह रुपये किलो के आसपास या उससे कम, पंद्रह से कम, चौदह, बारह, तेरह गांव में आपको मिलेगा, इस रेट में मिलेगा। लेकिन दोस्त उसको अगर दो से तीन महीने मतलब सर्दियों के मौसम तक अगर उसको रख लेते हैं और धीरे धीरे जैसे ही फरवरी मार्च का महीना शुरू होने लगता है। दोस्तों आप चाहें तो उससे कम से कम एक किलो, जी हाँ मेरे दोस्त, कम से कम एक किलो मक्का में आप उसको अगर भून करके उसको पीस करके अगर आप उसको बेचते हैं, उसका सत्तू का जो लस्सी होता है गर्मी के मौसम में अगर बना करके उसको लस्सी बना करके बेचते हैं तो दोस्त एक किलो में आप सौ रुपये तक कमा सकते हैं, उससे ज़्यादा भी कमा सकते हैं। दोस्तों केवल आपको मक्का का सत्तू ही उसमें नहीं लस्सी बना करके बेचना है दोस्तों, उसमें प्याज, नमक वगैरह वगैरह जो भी प्रोडक्ट डाले जाते हैं, नींबू, इसके साथ में आपको उसमें पूंजी लगाना पड़ेगा। लेकिन दोस्त आप चाहें तो इससे अच्छा खासा कमाई कर सकते हैं दोस्तों, लेकिन आपको थोड़ा ये काम करना बहुत ज़रूरी पड़ेगा कि क्योंकि इसको जब सीजन के टाइम में जब ये जो मेन प्रोडक्ट है, जो मकई है, इसको खरीद करके रखेंगे और धीरे धीरे जैसे ही गर्मी का मौसम आता जाएगा, लस्सी बनाने का टाइम आता जाएगा, उसको उसको भून करके उसको पीस करके या पिसवा करके रखेंगे तो दोस्त ये आपको एक किलो मकई अगर पंद्रह का रेट पड़ा है, उसमें और भी थोड़ा पूंजी लगा करके एक किलो के हिसाब से सौ रुपये आप कमा सकते हैं कम से कम, उससे ज़्यादा भी कमा सकते हैं। एक किलो सत्तू में आप चाहें तो सौ रुपये से ज़्यादा भी कमा सकते हैं। दोस्तों अगर दस गिलास अगर लस्सी बनाते हैं एक किलो सत्तू में, दस गिलास से भी ज़्यादा बनेगा। मैं आपको एक आंकड़ा के अनुसार बताता हूँ कि अगर दस गिलास बनाते हैं तो दस रुपये गिलास के हिसाब से, एक बड़ा जो स्टील का गिलास होता है उस हिसाब से दोस्तों आप सौ रुपये उसमें कमा सकते हैं। दोस्त इस तरह से आप चाहें तो मक्का का सत्तू का बिजनेस करके अच्छा खासा कमाई कर सकते हैं। दोस्तों ये जो आइडिया है, ये आइडिया नया आइडिया है और मेरे हिसाब से ये इस प्रकार का बिजनेस बहुत कम लोग करते हैं। दोस्तों अगर चना खरीदने जाएंगे तो चना आपको बहुत महंगा पड़ेगा, तो निश्चित तौर पे आप अगर मकई का सत्तू बना करके बेचते हैं तो आपको लागत भी कम लगेगा और आपको कमाई भी ज़्यादा होगा। तो दोस्त आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर नए वीडियो के साथ मिलेंगे, कल नए टॉपिक पे बात करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।